आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न H2S केवल अपचायक की तरह व्यवहार करता है, जबकि SO2 जो होता है वो अपचायक ऑक्सीकारक दोनों की तरह व्यवहार करता है, ठीक है। तो अपचायक का मतलब क्या होता है? अपचायक हम किन पदार्थों को कहते हैं जिनका क्या हो रहा हो, जिनका ऑक्सीकरण होता है। ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन की हानि, इलेक्ट्रॉन की हानि होना, ठीक है। अब यहाँ पर ऑक्सीकारक का मतलब समझ लेते हैं। हम ऑक्सीकारक किनको कहते हैं? ऑक्सीकारक हम उनको कहते हैं जिनका क्या हो, जिनका अपचयन हो। अपचयन का मतलब जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करे। तो यहाँ पर H2S में भी सल्फर है, ठीक है, और SO2 में भी सल्फर है। तो हम सबसे पहले सल्फर का परमाणु क्रमांक देख लेते हैं, 16 होता है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो कॉमा आठ कॉमा छह, ठीक है। और या तो हम इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हैं, one S two, one S two, two S two, two P six, three S two, three P कितना हो जाएगा, थ्री पी फोर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर H2S में देख लीजिए आप। अब H2S में अगर हम सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या निकालें तो कैसे निकालेंगे? हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या एक होती, दो हाइड्रोजन है तो एक गुणे दो, और सल्फर का X मान लिया हमने बराबर जीरो, ठीक है। दो एक कम दो प्लस एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर माइनस का दो, तो सल्फर की ऑक्सीकरण संख्या माइनस दो होगी। अब SO2 में देखिए, SO2 में कितना हो जाएगा? सल्फर ने यहाँ पर क्या किया है, सल्फर यहाँ पर ऑक्सीकरण संख्या हमने x मान लिया, ऑक्सीजन का माइनस दो, दो ऑक्सीजन है तो माइनस दो गुणे दो बराबर जीरो, तो x माइनस चार बराबर जीरो, x बराबर क्या हो जाएगा, प्लस का चार, तो यहाँ पर प्लस का चार हो जाएगा, ठीक है। तो थ्री पी थ्री हम जानते हैं पी उपकोष में कितने होते हैं, पी उपकोष में कुल तीन खाने होते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर थ्री पी फोर है। अब पहले समझ लेते हैं, यहाँ पर कह रहा है एच टू एस अपचायक, अपचायक का मतलब ऑक्सीकरण जो इलेक्ट्रॉन की हानि कर सकता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए कितना था, चार, थ्री पी फोर तक था, एक दो तीन चार, तो एच टू एस में माइनस टू है, यानी कि माइनस टू का मतलब दो इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया है, तो दो इलेक्ट्रॉन ये ले लेता है, तो हम रेड रंग से इस तरह दर्शा दे रहे हैं, दो रंग, दो इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया। अब ये इलेक्ट्रॉन नहीं ले सकता है, अब ये इलेक्ट्रॉन त्यागेगा बल्कि, ठीक है, क्योंकि थ्री पी उपकोष इसका भर गया है, ठीक। जब थ्री पी में यहाँ पर छह हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह। आर्गन का मतलब आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास धारण कर लेगा, अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास धारण कर लेगा और ये स्थायी हो जाएगा, ठीक है। इसलिए क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन अब ग्रहण नहीं कर पाएगा, इलेक्ट्रॉन त्यागेगा बल्कि। तो यहाँ पर H2S केवल ऑक्सीकरण होता है H2S का, तो इसलिए अपचायक है केवल, ठीक है। अब यहाँ पर SO2 की बात कर रहे हैं, SO2 में क्या है, प्लस चार, प्लस चार का मतलब क्या है, प्लस चार का मतलब है इसने जो थ्री पी फोर था उसमें से चारों इलेक्ट्रॉन त्याग दिए, ठीक है, चारों इलेक्ट्रॉन क्या किए, त्याग दिए। अब ये इसके पास उपकोष खाली है तो ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ठीक, इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो इलेक्ट्रॉन लेगा तो यानी कि अपचयन होगा, और इलेक्ट्रॉन निकाल भी सकता है थ्री एस में जो है, थ्री एस से अगर दो इलेक्ट्रॉन निकाल देगा तो यहाँ पर one S two, two S two, two P six आखिरी गैस की संरचना प्राप्त कर लेगा, तो इसलिए थ्री एस इलेक्ट्रॉन निकाल भी सकता है, तो इलेक्ट्रॉन की हानि भी कर सकता है, इलेक्ट्रॉन का ग्रहण भी कर सकता है, ऑक्सीकरण अपचयन दोनों होगा, यानी कि SO2 जो है ये अपचायक और ऑक्सीकारक दोनों की तरह व्यवहार करता है। चलिए अब देखते हैं विकल्प को। पहले कह रहा है एच टू एस में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था माइनस दो है, ठीक है। फिर कह रहा है SO2 में सल्फर की ऑक्सीकरण अवस्था प्लस चार है, ठीक। फिर कह रहा है एच टू एस में हाइड्रोजन ऑक्सीजन की तुलना अधिक धनात्मक है, SO2 में ऑक्सीजन अधिक ऋणात्मक है। तो साफ साफ पता चला सी और डी गलत है। देखिए हमारे ऑक्सीकरण अवस्था के कारण ऐसा हो रहा है, तो इसलिए ए और बी सही है। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।